नमस्कार, BYJU'S government exam prep channel में आप सभी का स्वागत है और आज हम 18 मार्च के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले ये बता देता हूँ कि आज के इस विश्लेषण में हम किन मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं, कौन-कौन से विषय हमारे आज होंगे। यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको जो कल प्रश्न दिए गए थे उसका मैं उत्तर आपको बता दूंगा और इसके बाद आज के समाचार पत्र में आए जो भी इंपॉर्टेंट एडिटोरियल और न्यूज है उसकी हम यहाँ पर क्या करेंगे, विश्लेषण करेंगे, एनालिसिस करेंगे। यहाँ पर आज के न्यूज़पेपर पर आधारित आपको प्रारंभिक परीक्षा के अभ्यास प्रश्न भी मैं दूंगा और इसके अलावा जो है मुख्य परीक्षा के प्रश्नों को भी हम देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का विश्लेषण। आपको सबसे पहले मैं जो आपको कल क्वेश्चन दिए गए थे उसका उत्तर बता देता हूं, आंसर बता देता हूं। यहां पर जो है प्रश्न एक था कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है और पहला कथन है कि चिनाब नदी हिमाचल प्रदेश के ऊपरी हिमालय से निकलती है और सिंधु नदी में मिलने से पहले जम्मू और कश्मीर से होते हुए पाकिस्तान में प्रभावित होती है। दूसरा ऑप्शन था आपका कि चिनाब के जल का आवंटन वृहद रूप से पाकिस्तान को किया गया है, लेकिन भारत को सिंधु जल समझौते के अंतर्गत रन ऑफ द रिवर परियोजनाओं के निर्माण की अनुमति है। और तीसरा आपका ऑप्शन है कि भारत चिनाब पर विश्व के सबसे ऊंचाई वाले रेलवे ब्रिज का निर्माण कर रहा है। यहाँ पर जो है आपके तीनों के तीनों कथन क्या हैं, सही हैं। यहाँ पर जो है कथन दो में लोगों को थोड़ा सा क्या हो सकता है, कंफ्यूजन हो सकता है, दिक्कतें आ सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि चिनाब नदी का जो जल है वो अधिकतर जल जो है पाकिस्तान को आवंटित किया गया है, लेकिन भारत को जो है सिंधु नदी जल समझौते के अंतर्गत रन ऑफ द रिवर परियोजनाओं में निर्माण का अनुमति है। अब यहाँ पर जो है रन ऑफ द रिवर का मतलब ये होता है कि आप जो है नदी के बहाव को बिना बदले, बिना उसे अवरोधित किए जो है क्या कर सकते हैं, बांध बना सकते हैं, परियोजनाओं का निर्माण कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है भारत को ये आज़ादी दी गई है सिंधु जल समझौते के अनुसार, और इसीलिए जो है आपका दूसरा कथन भी क्या है, सही है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। और क्वेश्चन नंबर टू था कि मुल्ला पेरियार बांध निम्नलिखित में से किसके मध्य विवाद का केंद्र है। तो बहुत ही फेमस बांध है, बार-बार एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। और यहाँ पर जो है आंसर क्या होगा आपका, केरल और तमिलनाडु। आइए देख लेते हैं प्रश्न तीन को। और प्रश्न तीन है कि विश्व ऊर्जा संक्रमण आउटलुक जारी किया जाता है और इसका आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर ए, अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी के द्वारा। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। और क्वेश्चन नंबर फोर क्या है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। और कथन एक है, आपदा लोचशील अवसंरचना गठबंधन देशों, संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों, बहुपक्षीय विकास बैंकों, निजी क्षेत्रों और शैक्षणिक संस्थानों का एक अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन है, जिसका उद्देश्य आपदा लोचशील बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देना है। दूसरा कथन है कि भारतीय प्रधानमंत्री ने 2019 के यूएन जलवायु कार्रवाई बैठक में इसकी शुरुआत की थी। यहाँ पर जो दोनों के दोनों कथन क्या हैं आपके सही हैं। आइए जो आपको कल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन दिए गए थे उसका भी उत्तर देख लेते हैं। और यहाँ पर जो है क्वेश्चन था कि भारत की संसद को राष्ट्रीय हित में राज्य सूची में निर्दिष्ट किसी भी विषय पर कानून बनाने की शक्ति होती है यदि इस संकल्प को निम्नलिखित द्वारा पास किया जाता है। और यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि राज्यसभा द्वारा उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से अगर यह पास कर दिया जाए संकल्प को, तो यहाँ पर जो है संसद को यह अधिकार मिल जाता है कि वो क्या कर सकती है, राज्य सूची में दिए गए जो सब्जेक्ट हैं, जो विषय हैं, उस पर भी क्या बना सकती है, कानून बना सकती है। यहाँ पर यह पूरी तरीके से सेंटर और स्टेट यानी कि केंद्र और राज्य के बीच का जो है मामला है। और आप सभी जानते हैं कि केंद्र जो है कुछ मामलों में जो है राज्य सूची में दिए गए विषय पर क्या कर सकता है, हस्तक्षेप कर सकता है। पहला मामला तो ये है कि जब देश में आपातकाल लागू होता है तो यहाँ पर जो है संसद को यह अधिकार मिल जाता है कि वह राज्य सूची में दिए गए सब्जेक्ट पर यानी कि विषय पर क्या कर सकता है, कोई कानून बना सकता है। इसके अलावा अगर राज्यसभा के द्वारा दो तिहाई बहुमत से क्या कर दिया जाए, एक संकल्प पास कर दिया जाए और यह बोला जाए संसद को कि राष्ट्रहित में जो है वह राज्य सूची में दिए गए किसी विषय पर क्या करे, कानून बनाए, तो यहाँ पर भी संसद को अधिकार मिल जाता है कि वह जो है राज्य सूची में जो है दिए गए विषय हैं उस पर क्या कर सकते हैं, कानून बना सकते हैं, जिसे स्टेट्स को जो है मानना होगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न था और यहाँ पर उत्तर आपका क्या होगा, डी। आइए अब आज के समाचार पत्र में छपे कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण कर लेते हैं। यहाँ पर पेज नंबर एक में एक समाचार आया है जिसका शीर्षक है who will police the police ask Haryana court. यहाँ पर जो है एक बहुत ही गंभीर मुद्दा कोर्ट के द्वारा उठाने की कोशिश की गई है। मामला जो है हरियाणा का है और आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में ऐसे हजारों केस जो है कोर्ट के पास है जिसमें जो है आरोप ये लगाया जाता है कि पुलिस के द्वारा लोगों को गलत तरीके से फंसाया जा रहा है। यहाँ पर पुलिस के द्वारा अपने पावर का दुरुपयोग का मामला बनता है और यहाँ पर जो है हरियाणा के कुरुक्षेत्र के पेहोवा की एक अदालत ने चार साल पुराने जो है एक मामले में एक धोबी को बरी करते हुए इस बात को उठाया। यहाँ पर उन्होंने कहा है कि इस मामले ने जो है अदालत की अंतरात्मा को हिला दिया है। देखिए, छोटी-छोटी बातों को लेकर के पुलिस के द्वारा कभी-कभी लोगों को प्रताड़ित किया जाता है और यहाँ पर यही कहा जा रहा है कि पुलिस जब ऐसा काम करती है तो क्या कोई एजेंसी या क्या कोई नियम ऐसे हैं जो इस पर रोक लगाने के लिए बनाए गए हों। यहाँ पर जो है एक छोटी सी बात को लेकर के एक धोबी को जो है सालों तक परेशान किया गया और अंत में कोर्ट ने जो है उसे बरी कर दिया। तो यहाँ पर साफ-साफ जो मामला है वो पुलिस के अत्याचार का है। सारे पुलिस वाले नहीं, लेकिन कुछ पुलिस वाले जो है अपने पावर का गलत इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर जो है ये कहने का कोशिश किया गया है कि पुलिस का काम ये होता है कि किसी मामले को सही तरीके से जांच करना और वहां पर दोषी पाए गए व्यक्ति को सजा दिलवाना, ना कि वो व्यक्ति जो कि निर्दोष है उसे जो है गलत मामले में फंसा करके उसके सालों को बर्बाद करना, उसके वर्षों बर्बाद कर देना। आइए बढ़ते हैं अपने अगले समाचार की तरफ। यहाँ पर जो है एक एडिटोरियल आया है जिसका शीर्षक है लुकिंग बियॉन्ड प्राइवेटाइजेशन। यहाँ पर जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में जो हमारे सरकारी बैंक हैं उनका जो है निजीकरण करने का फैसला लिया गया है सरकार के द्वारा, जिसका भरपूर विरोध जो है देश में हो रहा है। यहाँ पर जो है ये एडिटोरियल भी इसी को ध्यान में रखकर लिखा गया है। इस एडिटोरियल के लेखक के द्वारा जो है सरकारी बैंकों का जो योगदान है हमारे देश के विकास में, उसको यहाँ पर मुद्दा बनाया गया है और यहाँ पर यह बताने की कोशिश की गई है कि प्राइवेटाइजेशन जो है किसी भी समस्या का हल नहीं है। यहाँ पर अगर आप इसके शुरुआत को देखोगे तो यहाँ पर यह बताने की कोशिश की जा रही है कि जिस मामले को लेकर के, जिसको आधार बना करके सरकार के द्वारा यह कहा जा रहा है कि अगर हम बैंकों को निजीकरण कर देंगे तो वहाँ पर जो है उनकी इफिशियंसी यानी कि कार्य कुशलता जो है बढ़ जाएगी, इस अवधारणा को ही गलत समझाया गया है और कहा गया है दुनिया भर में ऐसे बहुत सारे निजी बैंक हैं जो विफल हो गए हैं, तो ये कहना कि अगर किसी बैंक को निजीकरण कर दिया जाए तो वो क्या हो जाएगा, कुशल हो जाएगा, यह अपने आप में क्या है, गलत धारणा है। यहाँ पर जो है यह समझाने की कोशिश की गई है कि आखिर क्यों हमारे देश में बैंकों को नेशनलाइज किया गया, उन्हें जो है सरकारी बैंक में बदला गया। जैसा कि आप सभी जानते हैं 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो हमारे देश में 600 से ज़्यादा प्राइवेट बैंक जो है काम कर रहे थे। लेकिन अगर आप ये देखोगे कि उनका जो कंसंट्रेशन है वो कहाँ पर था, तो शहरों में था, गांव में जो है उनके ब्रांचेज नहीं होते थे। और आज़ादी के बाद जो है सरकार का एक मुख्य उद्देश्य ये था कि गांव-गांव तक और हर व्यक्ति तक जो है बैंक की सुविधा पहुंचाई जाए। यहाँ पर ये जो निजी बैंक थे, चूंकि ये निजी बैंक थे इसीलिए इनका जो मोटिव था वो क्या था, प्रॉफिट कमाना, लाभ कमाना। और इसी वजह से ये जो बैंक हैं वो क्या करते थे, अपनी शाखाएं जो हैं वो शहरों में खोलते थे, गांव में अपनी शाखाओं को नहीं खोलते थे। दूसरी बात ये थी कि ये जो बैंक थे वो लोन देने में भी क्या करते थे, डिस्पैरिटी करते थे, यानी कि भेदभाव करते थे। यहाँ पर जो है इन प्राइवेट बैंकों के द्वारा जो बड़े-बड़े उद्योगपति हैं उनको क्या किया जाता था, लोन दिया जाता था, लेकिन जो हमारे प्रायोरिटी सेक्टर्स हैं, यानी कि शिक्षा, स्वास्थ्य, ग्रामीण विकास, छोटे उद्योग, इनको जो है लोन ये बहुत ही कम देते थे, जिसके कारण सरकार ने जो है अंत में ये फैसला लिया कि बैंकों का क्या करना चाहिए, राष्ट्रीयकरण करना चाहिए। और आपको याद होगा यहाँ पर डेटा दिया गया है कि 1969 में जो है सबसे पहले जो है 14 बैंकों को और फिर 1980 में जो है 6 बैंकों को यहाँ पर क्या कर दिया गया, नेशनलाइज कर दिया गया, यानी कि उनका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। और यहाँ पर जो है इसी बात का जिक्र किया गया है और यहाँ पर यह बताया गया है कि किस तरीके से जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण हो गया तो यहाँ पर जो है देश के विकास में इन्होंने बहुत बड़ी भूमिका निभाई, क्योंकि वो सेक्टर्स, वो एरिया जहाँ पर निजी बैंक जो है क्या करते थे, निवेश नहीं करते थे, वहाँ पर क्या किया गया, निवेश किया गया। यहाँ पर जो है छोटे उद्योगों को लोन दिए गए, खेती के विकास के लिए किसानों को लोन दिया गया, शिक्षा के विकास के लिए लोन दिया गया, देश में जो है आधारभूत ढांचे को मजबूत करने के लिए इन बैंकों ने लोन देना शुरू किया। दूसरी बात यहाँ पे ये कही जा रही है कि इन बैंकों ने जब ये सरकारी हो गए तो उन्होंने क्या किया, अपने ब्रांचेस गाँव के एरिया में भी खोलना शुरू किया, जिससे कि गाँव के लोगों को भी यह सुविधा मुहैया हो पाई। इन्हीं सब बातों का जिक्र करते हुए यहाँ पर यह बताया गया है कि किस तरीके से जो है जो काम हमारे सरकारी बैंकों ने किया वो काम कभी भी निजी बैंक नहीं कर सकते थे। यहाँ पर एक डेटा भी दिया गया है कि 1969 में देश के ग्रामीण क्षेत्रों में केवल 1833 बैंक की शाखाएँ थीं, जो कि उन्नीस सौ पंचानवे तक जो है बढ़कर 33,004 हो गई और यह आगे भी बढ़ती रही। यहाँ पर जो है एडिटोरियल के लेखक के द्वारा ये बात भी बताई गई है कि सार्वजनिक बैंकों ने 2019-20 में एक लाख चौहत्तर हजार तीन सौ नब्बे करोड़ का मुनाफा कमाया, जो कि 2018-19 में एक लाख उनचास हजार छह सौ तीन करोड़ था। यानी कि इनका लाभ भी कम नहीं हो रहा, वो भी बढ़ रहा है। फिर भी सरकार जो है क्या कर रही है, इनका निजीकरण करने का फैसला ले रही है। यहाँ पर इस एडिटोरियल के अंतिम भाग में जो है ये बताया गया है कि जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है, इन बैंकों में जो बढ़ा है, जो सरकारी बैंकों में बढ़ा है, उसका कारण सिर्फ बैंक नहीं है, यहाँ पर सरकार की भी उतनी ही बड़ी गलती है। यहाँ पर जो है सरकार के द्वारा कुछ ऐसी परियोजनाएँ लेकर आई जाती हैं जहाँ पर इन सार्वजनिक बैंकों का पैसा लगाया जाता है, लेकिन इन बैंकों का पैसा उस तरीके से वापस नहीं आता और यहाँ पर बहुत सारे बैंकों के पैसे क्या हो जाते हैं, डूब जाते हैं। यहाँ पर जो है सरकार के द्वारा जो बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स हैं, बड़े-बड़े उद्योगपति हैं, उनसे जो है पैसे की निकासी नहीं की जाती है। यहाँ पर विलफुल डिफॉल्टर से जो है पैसे जो है उस तरीके से नहीं लिए जा सकते हैं जितनी कड़ाई से सरकार को उनसे पैसे निकालने चाहिए। यहाँ पर सॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड को भी उस तरीके से लागू नहीं किया सरकार के द्वारा जिस तरीके से लागू किया जाना चाहिए था। इन सभी मुद्दों की तरफ ध्यान दिलाते हुए इस एडिटोरियल के लेखक ने यह कहा है।
कि ये जो है कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर सरकारी बैंक जो है प्राइवेट हो जाए तो वो सुधर जाएँगे या फिर उनमें जो है कार्य कुशलता बढ़ जाएगी। आइए बढ़ते हैं अपने अगले समाचार की तरफ और यहाँ पर एक एडिटोरियल लिखा गया है जिसका शीर्षक है aligning a missile deal with destination Manila. यहाँ पर जब आप इसका दूसरा लाइन पढ़ोगे जिसमें यह कहा गया है कि India's emergence as a regional security provider will depend on the way it handle the BrahMos sale to the Philippines, यहां से समझ में आएगा कि आखिर इस एडिटोरियल को जो है क्यों लिखा गया। यहां पर यह बताने की कोशिश की जा रही है कि जो ये डील हुई है फिलीपींस के साथ, अगर वो भारत सही तरीके से पूरा कर लेता है तो भारत की जो छवि है वो एशिया में एक तरीके से सुरक्षा प्रदाता के रूप में क्या हो जाएगी, मजबूत हो जाएगी, जो कि अभी तक सिर्फ और सिर्फ चाइना के पास है। यहाँ पर जो भी लोग वो सोचते हैं कि भारत जो है एक तरीके से एशिया में और पूरी दुनिया में बहुत ही बड़े देश के रूप में उभरे, एक सुरक्षा प्रदाता के रूप में उभरे, एक आम एक्सपोर्ट करने वाले देश के रूप में उभरे, तो यहाँ पर जो है उनके लिए ये एडिटोरियल बहुत ही इंपॉर्टेंट और ये बताया गया है कि यहाँ पर किस तरीके से भारत जो है इस डील के सहारे जो है अपनी छवि को क्या कर सकता है, एक तरीके से विश्व गुरु के रूप में निखार सकता है, एक सुरक्षा प्रदाता के रूप में निखार सकता है। यहाँ पर जो है ब्रह्मोस मिसाइल का भी जिक्र किया गया है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसे जो है ब्रह्मोस एरोस्पेस के द्वारा बनाया जाता है और ये जो ब्रह्मोस एरोस्पेस है वो जो है भारत के डीआरडीओ और रूस के एनपीओ मशीनोस्ट्रोएनिया के द्वारा संयुक्त रूप से बनाया जाता है और यहाँ पर जो है इस बात का जिक्र किया गया है। यहाँ पर यह बताने की कोशिश की गई है कि इस मिसाइल में बहुत सारी खूबियां हैं जिसके कारण दुनिया के बहुत सारे देश, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, चाहे वो ब्राज़ील हो, चाहे वो साउथ अफ्रीका हो या फिर यूनाइटेड अरब अमीरात हो, वो इस सिस्टम को खरीदने को लेकर के क्या है, उत्सुक हैं। यहाँ पर यह बताया गया है कि यह दुनिया का पहला मिसाइल था जो कि सुपरसोनिक था और इसे जो है इंडक्ट किया गया कहाँ पर, सेना में। यहाँ पर जो है कुछ जिक्र किए गए हैं कि आखिर क्यों जो है इस सुपरसोनिक मिसाइल को जो है सारे जो है एशिया के देश खरीदने के लिए कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है एक तरीके से चाइना की जो दादागिरी है उसका जिक्र किया गया है और कहा गया है कि इस सिस्टम को लेने के बाद जो है हो सकता है कि चाइना की जो दादागिरी है, जो कि उसके जो डिस्प्यूट चल रहे हैं साउथ चाइना सी में फिलीपींस के साथ, जापान के साथ, या फिर और जो आसियान के जो देश हैं, वियतनाम है उनके साथ, इंडोनेशिया के साथ, यहाँ पर जो है ये सारे देश इस सिस्टम को खरीद करके जो एक तरीके से चाइना को कंटेन करने की, यानी कि उसे एक जवाब देने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर जो है जियो पॉलिटिकल स्थिति का भी जिक्र किया गया है और कहा गया है कि अगर भारत ने जो है इस डील को सही तरीके से पूरा कर दिया तो ये एक तरीके से एशिया में जो है उसे एक सुरक्षा प्रदाता के रूप में जो है क्या कर देगा, स्थापित कर देगा। यहाँ पर इस एडिटोरियल के सबसे अंतिम भाग में जो है एडिटोरियल के लेखक के द्वारा दो प्रमुख बाधाओं का जिक्र किया गया है जो इस डील को जो है नुकसान पहुंचा सकती है। पहली बाधा खुद अमेरिका है। यहाँ पर कहा गया है कि जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब से अमेरिका में काटसा यानी कि countering America adversaries through sanction act जो है पास हुआ है, तो यहाँ पर अमेरिका क्या करता है कि जो भी देश रसिया से या फिर उसके दुश्मन देश से हथियार खरीदते हैं तो वहां पर वो क्या करता है, प्रतिबंध लगा देता है। यहाँ पर ये आपको जानने वाली बात है कि जो ब्रह्मोस सिस्टम है वो भारत और रूस के द्वारा बनाया जाता है और यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि चूंकि यहाँ पर जो है रशियन कंपोनेंट भी यूज हो रहे हैं तो हो सकता है कि जो अमेरिका जो है रसिया की जो कंपनी है जो कि ब्रह्मोस को जो है इक्विपमेंट सप्लाई करती है वहां पर उसको प्रतिबंध कर दे, जिससे कि ये डील पूरा ना हो पाए। इसके अलावा जो है दूसरी बाधा यह बताई गई है कि जो सिस्टम ये बहुत ही महंगा है। यहाँ पर यह बताया गया है कि इसकी एक रेजिमेंट का जो कॉस्ट है वो 275.77 मिलियन है, यानी कि 2000 करोड़ के आसपास है। और यहाँ पर यह कहा गया है कि कोविड 19 के कारण बहुत सारे ऐसे देश हैं जो कि ब्रह्मोस सिस्टम खरीदना चाहते हैं, लेकिन उन पे जो है अर्थव्यवस्था में कमी आई है, उनके पास पैसों की कमी है और जिसके कारण जो है इतने महंगे सिस्टम को खरीदने में वो क्या हो सकते हैं, असमर्थ हो सकते हैं। यहाँ पर इस बात को भी दर्शाया गया है किस तरीके से भारत ने जो है 100 मिलियन डॉलर का जो है एक तरीके से लोन जो है फिलीपींस को दिया है, लेकिन वो सिर्फ इस मामले में है, हर मामले में इसका यूज नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर प्रॉब्लम को भी गिनाया गया है और यह बताने की कोशिश की गई कि यह देखना हो कि भारत जो है इस डील को किस तरीके से पूरा करता है। आइए बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज की तरफ और यहाँ पर एक एडिटोरियल आया है जिसका शीर्षक है एलाइंग कंसर्न। यहाँ पर फिर से जो है यह जो एडिटोरियल है वो क्या है, कोरोना वैक्सीन से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया गया है कि जो टीकाकरण का जो कार्यक्रम पूरी दुनिया में चलाया जा रहा है भारत के साथ साथ, वो तभी सफल हो सकता है जब लोगों के बीच में इस वैक्सीन को लेकर के जो विश्वास है वो बढ़ेगा। यहाँ पर जो है ब्लूमबर्ग वैक्सीन ट्रैकर के अनुसार वैक्सीन की 392 मिलियन से अधिक खुराक विश्व स्तर पर लगाई गई है, जिसमें भारत का हिस्सा लगभग 9% बताया गया है। यानी कि 392 मिलियन से ज़्यादा जो है खुराक जो है पूरी दुनिया के लोगों को लगाया गया है। लेकिन यहाँ पर बताया गया है कि इस रफ्तार से जो है बहुत समय लग जाएगा दुनिया में कोरोना को ख़त्म करने के लिए। इस रफ्तार को क्या करना होगा, बढ़ाना होगा, इसमें तेजी लानी होगी। और यहाँ पर यह बताया गया है कि इस रफ्तार को बढ़ाने के लिए जो है सबसे पहला काम ये करना है कि जो दुनिया के लोग हैं उनके बीच जो इस तरीके की अफवाह फैली हुई है कि वैक्सीन जो है सेफ नहीं है, उस अफवाह को हटाना होगा। यहाँ पर जो है विश्वास बढ़ाने का काम करना होगा। यहाँ पर जो है कुछ चीज़ों की जिक्र की गई है, जिस तरीके से एस्ट्राजेनेका के वैक्सीन को जो कि भारत में भी लगाया जा रहा है, उसे यूरोप में जो बैन किया गया, उससे जो है वहाँ के लोगों के बीच में और दुनिया में जहाँ भी इस वैक्सीन का यूज हो रहा है वहाँ पर जो है इसको लेकर के जो है अविश्वास बढ़ा है। भारत में भी इस वैक्सीन को यूज किया जाता है, यहाँ पर भी लोगों में अविश्वास बढ़ा है। यहाँ पर जो है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इस बात को नकारा गया है, जिसमें जो ये कहा गया कि इस वैक्सीन को लगाने के बाद जो है ब्लड कोटिंग यानी कि खून का जमाव जो है हो जाता है। यहाँ पर जो है इस बात को भी जिक्र किया गया है कि लोगों में जो अविश्वास है उसके पैदा होने का कारण ये है। यहाँ पर जो है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो भी वैक्सीन को जो सर्टिफिकेट दिया गया वो क्या है, इमरजेंसी यूज का सर्टिफिकेट दिया गया है, यानी कि आपातकाल में यूज करने का सर्टिफिकेट दिया गया, चाहे वो मॉडर्ना का वैक्सीन हो, चाहे वो फाइजर का हो या फिर वो एजेड का हो। यहाँ पर लोग इसका मतलब ये समझ रहे हैं कि इन वैक्सीन का जो है ट्रायल पूरी तरीके से सफल नहीं हुआ है, यहाँ पर कुछ कमियां अभी बाकी हैं, तभी जाकर के डब्ल्यू एच ओ ने सिर्फ क्या किया है, इसके इमरजेंसी यूज का सर्टिफिकेट दिया है। और इस कारण से भी लोगों के बीच में जो है इस वैक्सीन को लेकर के जो है विश्वास नहीं बढ़ रहा है, वहां पर अविश्वास का माहौल कायम है। तो इन्हीं सब बातों का यहाँ पर जिक्र किया गया है और कहा गया है कि अगर दुनिया में कोरोना से लड़ना है, कोरोना को खत्म करना है, तो वैक्सीनेशन बहुत ही जरूरी है और सभी देशों को मिलकर यह प्रयास करना होगा कि वहां के लोगों के बीच में जो कोरोना वैक्सीन को लेकर के जो अविश्वास है वो कम हो। आइए बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज की तरफ और यहाँ पर एक एडिटोरियल भारत की लोकतंत्र को लेकर के लिखा गया है, जिसका शीर्षक है pulling India democracy back from the brink. यहाँ पर जो है इस एडिटोरियल के लेखक के द्वारा यह बताया जा रहा है कि जिस तरीके से हालिया दिनों में भारत में लोकतंत्र में गिरावट आई है, जो उसकी बदनामी जो है दुनिया में हुई है, कैसे उसे हम ठीक कर सकते हैं और फिर से जो है दुनिया को जो है ये दिखा सकते हैं कि हमारा लोकतंत्र दुनिया का सबसे अच्छा लोकतंत्र है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि फ्रीडम हाउस और वेराइटी ऑफ डेमोक्रेसी प्रोजेक्ट के द्वारा जो है प्रत्येक वर्ष जो है लोकतंत्र की स्थिति को मापने के लिए एक जो है रिपोर्ट लाया जाता है और यहाँ पर इस रिपोर्ट में जो है भारत को जो है कम करके आंका गया, उसके लोकतंत्र की स्थिति को जो है बुरा बताया गया है। यहाँ पर जो है इसी का जिक्र किया गया है। तो आइए देख लेते हैं कि यहाँ पर किन किन बातों को उठाने की कोशिश की गई है इस एडिटोरियल के लेखक के द्वारा। यहाँ पर जो है इस एडिटोरियल के लेखक के द्वारा जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा जो है उठाया गया है, जहां पर लिखा गया है कि पिलर ऑफ गवर्नेंस। यहाँ पर इस मुद्दे को उठाने की कोशिश की गई है कि लोकतंत्र का मतलब सिर्फ चुनाव कराना नहीं होता है। यहाँ पर जो है चुनाव करा करके सरकार तो बनाई जाती है, लेकिन यहाँ पर देखा ये जा रहा है हाल के दिनों में और दुनिया में भी कि जो बहुत सारी जो सरकारें हैं वो जो है सरकारों से जुड़ी हुई इंडिपेंडेंट जो एजेंसियां हैं उनके जो है पावर को कम करने की कोशिश कर रही है। जैसे कि हमारे देश में इलेक्शन कमीशन है, हमारे देश में जो है कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, हमारे देश में जो है सीएजी है। यहाँ पर देखा यह जा रहा है कि इन इंस्टीट्यूशन को जो कि एक तरीके से इंडिपेंडेंट है, उनको क्या किया जा रहा है, उनकी शक्तियों को कम करने की कोशिश की जा रही है। और यही ट्रेंड जो है वो पूरी दुनिया में दिख रहा है। यहाँ पर जो है एडिटोरियल के लेखक के द्वारा रसिया का जिक्र किया गया, यहाँ पर तुर्की का जिक्र किया गया और यहाँ तक कि डोनाल्ड ट्रंप का भी नाम लेकर ये कहा गया कि इन लोगों ने भी क्या किया है, सरकार बनाने के बाद सरकार से जुड़ी हुई एजेंसियों का जो है पावर को, उनकी जो आज़ादी को जो है क्या कर रही है, कम करने की कोशिश की है। जैसा कि मैंने कहा कि फ्रीडम हाउस और वैरायटी ऑफ डेमोक्रेसी के द्वारा जो है भारत में जो है लोकतंत्र की स्थिति को लेकर के रिपोर्ट लाई गई थी और यहाँ पर जो है भारत की बदनामी जो है पूरी दुनिया में थोड़ी बहुत हो रही है। यहाँ पर जो है इस एडिटोरियल के आखिरी भाग में जो है इस एडिटोरियल के लेखक के द्वारा भारत सरकार को तीन बातें सुझाई गई हैं। यहाँ पर यह कहा गया है फ्रीडम हाउस और वैरायटी ऑफ डेमोक्रेसी के द्वारा जो भारत की लोकतंत्र पर उंगली उठाई गई है उसका जवाब देने के लिए भारत सरकार तीन काम कर सकती है। और पहला काम क्या होगा कि भारत में जिस तरीके से इन रिपोर्ट्स के खिलाफ बातें की जा रही हैं, सोशल मीडिया में गलत शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है, भारत सरकार को उसे रोकना चाहिए। यहाँ पर आपको मैं ध्यान दिला देता हूँ कि विदेश मंत्री के द्वारा भी इन रिपोर्टों की आलोचना की गई, तो यहाँ पर ऐसा करने की जरूरत नहीं है। दूसरी बात यहाँ पर यह कही गई है कि यहाँ पर जो है प्रेस की स्वतंत्रता को बनाए रखने की जरूरत है भारत सरकार के द्वारा, जिसका जिक्र जो है वैरायटी ऑफ डेमोक्रेसी प्रोजेक्ट में किया गया है और कहा गया है कि भारत में प्रेस की स्वतंत्रता क्या हुई है, कम हुई है। और तीसरा बात यहाँ पर यह कहा गया है कि विपक्ष को जो है यहाँ पर ज्यादा महत्व देने की जरूरत है। देखिए, किसी भी जो है लोकतंत्र में विपक्ष का महत्व बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही ज्यादा होता है। और यहाँ पर बोला गया है कि ऐसा लोकतंत्र जिसमें विपक्ष ना हो वह लोकतंत्र नहीं रहता। तो यहाँ पर कहा गया है कि सरकार जो है विपक्ष को सम्मान दे, विपक्ष की शक्ति को समझे। और अगर भारत ऐसे तीन काम कर लेता है तो वह आसानी से जो उंगली उठाए जा रहे हैं उसके लोकतंत्र पर उसको खत्म कर सकता है, ऐसे विचारों को खत्म कर सकता है। आइए अब आज के समाचार पत्र में आए कुछ और समाचारों को देख लेते हैं जिन पर आज का जो है अभ्यास प्रश्न आपको दिया गया है। यहाँ पर जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आई है जिसका शीर्षक है plan to test Anganwadi food by FSSAI। यहाँ पर जो है मिशन पोषण 2.0 जो है केंद्रीय मंत्रिमंडल की मंजूरी के लिए जल्द ही भेजे जाने की संभावना है। और यहाँ पर कहा गया है कि जो भी खाना जो है स्कूलों में या फिर आंगनवाड़ी के द्वारा दिया जाता है उन सभी की जांच जो है अब कौन करेगा, तो भाई एफएसएसआई मतलब खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण। यहाँ पर यह कहा गया है कि उनसे जुड़े हुए जो भी प्रयोगशालाएं हैं या फिर के द्वारा जो अनुमोदित रैपिड खाद्य परीक्षण किट हैं उनका उपयोग करके यह पता किया जाएगा कि जो भोजन बच्चों को दिया जा रहा है वो सही है या नहीं। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट योजना का यहाँ पर जिक्र किया गया है जिसका नाम है पोषण 2.0। आपको ये याद रखना है कि जो पोषण 2.0 है वो महिला और बाल विकास मंत्रालय के द्वारा जो है लागू किया जाता है, वो इसकी नोडल मंत्रालय है। आइए अब इसी से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन देख लेते हैं। और क्वेश्चन एक क्या है कि भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण FSSAI के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। और कथन एक है कि यह खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम 2006 के तहत एक सांविधिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया है। दूसरा, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय FSSAI के क्रियान्वयन के लिए प्रशासनिक मंत्रालय है। अब अगर आप FSSAI के बारे में पढ़ेंगे तो आपको साफ-साफ ये दिखेगा कि इसकी जो स्थापना जो है वो खाद्य सुरक्षा मानक अधिनियम के तहत की गई है। बस आपको ये पता करना है कि वो 2006 में था या 2007 में था, ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, ठीक है, लेकिन अधिनियम यही है। इसके अलावा अगर आप FSSAI को पढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको साफ-साफ पता चल जाएगा यह किस मंत्रालय के अंदर में काम करता है। तो आपको ये आंसर देना है कि यहाँ पर जो है दोनों कथनों में से कौन से सही हैं, केवल एक, केवल दो, या दोनों गलत हैं, या फिर दोनों सही हैं। आइए बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज की तरफ। और यहाँ पर न्यूज ये आई है कि कुशवाहा नॉमिनेटेड एज एमएलसी। यहाँ पर जो है उपेंद्र कुशवाहा, जिन्होंने हाल ही में जनता दल यूनाइटेड को ज्वाइन किया था, उन्हें जो है बिहार में जो है राज्यपाल के द्वारा जो है विधान परिषद का सदस्य नॉमिनेट किया गया है। अब यहाँ पर जो है विधान परिषद का जिक्र हुआ है तो मैं आपको बता दूं कि भारत में कुछ ऐसे स्टेट है जहां पर विधानसभा के साथ साथ क्या है, विधान परिषद है। और वो स्टेट कौन-कौन से हैं, सारे पड़ोसी राज्य हैं। आपको आसानी होगा याद करने में अगर आप ऐसे याद कर लेते हैं कि सारे जो पड़ोसी राज्य हैं यहाँ पर जो है कौन-कौन है, तो देखिए बिहार है और यूपी है, तो बिहार और यूपी क्या है, पड़ोसी राज्य हो गया। यहाँ पर महाराष्ट्र और कर्नाटका भी है, वो भी क्या है, पड़ोसी राज्य हैं। और यहाँ पर जो है आंध्रा और तेलंगाना, ये भी क्या है, एक तरीके से पड़ोसी राज्य हैं। तो इस तरीके से अगर आप याद करते हैं तो आपको याद हो जाएगा। कहने का आशय ये है कि बिहार में जो है दो सदन की व्यवस्था है, यहाँ पर जो है विधानसभा के साथ साथ क्या है, विधान परिषद है। और आप सभी जानते हैं कि विधान परिषद में जो है कुछ मेंबर जो है नॉमिनेट कौन करते हैं, तो वहां के गवर्नर करते हैं। इनकी संख्या फिक्स नहीं है। कहा यह जाता है कि जो भी आपका विधान परिषद का जो स्ट्रेंथ होगा उसका एक बटा छह हिस्सा जो है वो कौन नॉमिनेट करेगा, तो वहां का गवर्नर। यानी कि अगर संख्या 180 है तो आप वन बाई छः निकालेंगे तो 30, अगर संख्या 120 है तो अगर आप वन बाई छः निकालेंगे तो इसका होगा आपका 20, यानी कि 20 मेंबर जो है कौन नॉमिनेट करेगा, तो भाई वहाँ का गवर्नर। तो ये कोई फिक्स नहीं है, बस ये आपको ये याद रखना है कि एक बटा छह हिस्सा जो भी विधान परिषद का जो भी क्या होता है स्ट्रेंथ होता है, उसका एक बटा छह हिस्सा जो है वहाँ के गवर्नर के द्वारा क्या होता है, नॉमिनेट किया जाता है। अब यहाँ पर जो है इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन को भी देख लेते हैं और क्वेश्चन नंबर दो क्या है कि विधान परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। और पहला कथन है कि विधान परिषद के कुल सदस्य संख्या विधान परिषद के कुल संख्या का एक तिहाई होती है। और दूसरा है कि परिषद के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि यहाँ पर जो आपकी जो विधान परिषद है उसका जो स्ट्रेंथ है, उसका जो संख्या है, वो डिपेंड करता है वहाँ के विधानसभा पर। यहाँ पर यह कहा गया है कि जो विधान परिषद होगा उसकी जो संख्या है वो किस पर डिपेंड करेगी, विधानसभा पे डिपेंड करेगी। और यहाँ पर मैं आपको ये हिंट दे देता हूँ कि उसका जो स्ट्रेंथ होता है, यानी कि विधान परिषद में जो कुल सदस्यों की संख्या होती है वो विधानसभा के एक तिहाई के बराबर होती है। ठीक है, तो पहला कथन आपको समझ में आ ही गया होगा कि वो सही है या गलत। यहाँ पर जो है दूसरा कथन ये कहा जा रहा है कि परिषद के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है। देखिए एक बात याद रखिएगा, जिस तरीके से हमारा सेंटर में जो है, केंद्र में जो है लोकसभा और राज्यसभा है, उसी तरीके से अगर राज्य में अगर दो सदन होते हैं तो निचला सदन होता है विधानसभा और ऊपरी सदन होता है विधान परिषद। अब यहाँ पर जो है जिस तरीके से राज्यसभा में जो है सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्षों का नहीं होता, आपको पता होगा कि राज्यसभा में जो है सदस्यों का कार्यकाल क्या होता है, छह वर्षों का होता है। और मैंने आपको बातों बातों में हिंट दे दिया कि यहाँ पर स्टेट में जो है विधान परिषद वो लगभग लगभग राज्यसभा के टाइप का ही काम करता है। तो यहाँ पर याद रखना कि जो विधान परिषद है वो भी कभी डिसॉल्व नहीं होता राज्यसभा की तरह, और वहाँ पर जो सदस्यों का कार्यकाल भी होता है वो राज्यसभा के सदस्यों के बराबर ही होता है। तो आप समझ गए होंगे कि जो ऑप्शन नंबर दो है वो सही है या गलत। एक और न्यूज देख लेते हैं जो कि बैंकों से ही जुड़ा हुआ है। यहाँ पर जो है नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को मुद्दा बनाया गया है और ये कहा गया है कि फिक्की और आईबीए के द्वारा जो है यहाँ पर जो है एक सर्वे किया गया और ये बताया गया है कि 2021 के पहले छह महीने में जो है बैंकों का जो एनपीए है वो क्या हो सकता है, बढ़ सकता है। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको दिया गया है और क्वेश्चन तीन है कि निम्नलिखित में से कौन से गैर निष्पादित परिसंपत्तियों यानी कि एनपीए के प्रभाव हैं। पहला है कि अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने वाली अन्य विकास परियोजनाओं के लिए बैंकों के पास पर्याप्त धनराशि न होना। दूसरा है कि लाभ सीमा बनाए रखने के लिए बैंकों को ब्याज दरों में वृद्धि करने के लिए मजबूर किया जाना। और तीसरा है कि भविष्य में निवेश में प्रतिबंध के कारण यह बेरोजगारी का कारण बन सकता है। यहाँ पर जो है एनपीए यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट, जिसे हम हिंदी में कहते हैं गैर निष्पादित परिसंपत्तियों, उसके प्रभाव का यहाँ पर जिक्र किया गया और कहा गया है कि अगर एनपीए होता है तो अर्थव्यवस्था में जो है, जो विकास परियोजनाएं हैं उसमें पैसा देने के लिए बैंकों के पास पर्याप्त धनराशि नहीं होती। सही बात है, अगर मान लीजिए बैंकों के पास सौ रुपए हैं और उसमें से जो है बीस रुपए क्या हो गए, उनके डूब गए, यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हो गए, तो उनके पास अब क्या होगा, सिर्फ अस्सी रुपए होगा, जिसमें से उन्हें क्या करना है, प्रॉफिट कमाना है। तो यहाँ पर जो है उनके पास एक तरीके से धनराशि कम हो जाती है, जिससे कि वो विकास परियोजनाओं में कम पैसा देने के लिए मजबूर हो जाते हैं। दूसरा है कि लाभ सीमा बनाए रखने के लिए बैंकों को ब्याज दरों में वृद्धि करने के लिए मजबूर किया जाना। यहाँ पर यह बात भी सही है। मान लीजिए आपके पास सौ रुपए थे और आपने सौ रुपए को जो है दस परसेंट के हिसाब से मार्केट में लगाया था, जिससे कि आपको जो है कुछ प्रॉफिट हो रहा था दस रुपए का। लेकिन यहाँ पर अगर आपके बीस रुपए डूब जाते हैं तो आपको बिजनेस के लेने के लिए जो है सिर्फ कितना पैसा बचता है, अस्सी रुपया। और यहाँ पर जो है सिर्फ अस्सी रुपए से अब आपको क्या करना है, अपने प्रॉफिट को मेंटेन करना है, यानी कि दस रुपए को मेंटेन करना है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर बैंकों को क्या करना होगा, अपने इंटरेस्ट रेट को बढ़ाना होगा ताकि वो क्या कर पाए, अपने प्रॉफिट को मेंटेन कर पाए। यही कहा जा रहा है इस कथन के द्वारा। तो आप समझ गए होंगे कि इसका आंसर क्या होना चाहिए, ये सही है या गलत। ठीक है, तीसरा भी देख लेता हूं मैं। और तीसरा कथन ये कह रहा है कि भविष्य में निवेश के लिए प्रतिबंध के कारण यह बेरोजगारी का कारण बन सकता है। अब यहाँ पर देखिए मैंने क्या कहा, जब भी कोई बैंक में एनपीए बढ़ता है तो यहाँ पर रिजर्व बैंक के द्वारा उस बैंक में बहुत तरह के प्रतिबंध लगा दिए जाते हैं। और यहाँ पर अगर बैंक जो है विकास के लिए पैसा नहीं देंगे तो ऑब्वियसली क्या होगा, बेरोजगारी भी बढ़ेगा। तो आप समझ सकते हैं कि इन तीनों कथनों में से कौन सा सही है कौन सा गलत। मैंने डिटेल में आपको एनपीए के बारे में जानकारी दे दी है। आइए बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज की तरफ। और ये जो न्यूज है वो एंटी डिफेक्शन लॉ यानी कि दल बदल कानून से जुड़ा हुआ है। सीधे क्वेश्चन को देखते हैं और यहाँ पर जो है क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। और पहला कथन है कि किसी सदन का मनोनीत सदस्य सदन का सदस्य रहने के अयोग्य हो जाता है यदि वह उस तिथि से तीन महीनों की समाप्ति के बाद किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाता है जिस दिन उसने सदन की सदस्यता ग्रहण की थी। और दूसरा कथन ये बोल रहा है कि दल बदल से उत्पन्न अयोग्यता से संबंधित किसी भी प्रश्न का निर्धारण सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा किया जाता है। पीठासीन अधिकारी का निर्णय अंतिम होता है और किसी भी अदालत में चुनौती नहीं दी जा सकती। पहली बात तो यह है कि यहाँ पर हम सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं कथन दो का। यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर मान लीजिए किसी को दल बदल का आरोप लगा करके जो है हटाया गया है, और आप सभी को पता है कि अगर मान लीजिए लोकसभा का मामला है तो यहाँ पर जो है दल बदल कानून के तहत जो है फैसला कौन लेगा, तो लोकसभा का सभापति, जिसे हम स्पीकर कहते हैं। अगर राज्यसभा का मामला है तो राज्यसभा के जो सभापति होते हैं वो क्या करेंगे, इस मुद्दे पर अपना निर्णय लेंगे। तो ये कहा जाना तो सही है कि कोई अयोग्यता का जो प्रश्न होता है वो किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? पीठासीन अधिकारी के द्वारा। लेकिन यहाँ पर यह कहा गया कि पीठासीन अधिकारी का निर्णय क्या होता है? अंतिम होता है और किसी भी अदालत में चुनौती नहीं दी जा सकती। ये कहना जो है गलत है, क्योंकि देखिए पीठासीन अधिकारी जो है वो देश का राजा नहीं है, ठीक है ना। हमारे देश में कानून का शासन है और अगर जिस बात को आधार बना करके उस व्यक्ति को जो है क्या किया गया है, अयोग्य ठहराया गया है, अगर वो आधार ही गलत हो तो हो सकता है कि अदालत क्या करे, पीठासीन अधिकारी के निर्णय को क्या कर दे, निरस्त कर दे। तो आप समझ जाइए कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू वो सही है या गलत। यहाँ पर जो है ऑप्शन वन जो है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है और यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि अगर कोई भी मनोनीत सदस्य, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा राज्यसभा में जो है बारह मेंबर ऐसे होते हैं जिसको मनोनीत किया जाता है, किसके द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जो मनोनीत सदस्य हैं, यदि वह जिस दिन उन्होंने क्या किया, शपथ लिया है राज्यसभा का, उसके तीन महीने के अंदर जो है किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाते हैं तो उनकी जो सदस्यता जो है क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। यहाँ पर जो है बात तो सही है, लेकिन यहाँ पर तीन महीने में जो है थोड़ा सा झोल है। यहाँ पर आपको ये समझना होगा कि यहाँ पर ये तीन महीना ना होकर के कितना है, छह महीना है। मान लीजिए किसी सदस्य को क्या किया गया है, मनोनीत किया गया है, किसके द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, और अगर वो छह महीने के बाद अगर किसी पार्टी को क्या करता है, ज्वाइन करता है, तो यहाँ पर उसकी सदस्यता क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। लेकिन यहाँ पर क्या दिया हुआ है, तीन महीना। तो आप समझ सकते हैं कि इसका भी आंसर आपके सामने दिख रहा होगा। तो बहुत ही डिटेल में मैंने सभी की चर्चा की है, सारे प्रश्नों के उत्तर आप सभी को जो है मेरे कमेंट बॉक्स में जो है देने ही पड़ेंगे और आपको देना भी चाहिए। आइए अब एक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर जो ये क्वेश्चन जो है 2013 में आया था और क्वेश्चन क्या है कि तटीय क्षेत्रों की तुलना में महाद्वीपों के आंतरिक भाग में तापमान की वार्षिक सीमा अधिक होती है, इसके क्या कारण है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है भूमि और पानी के बीच तापीय अंतर, दूसरा है महाद्वीपों और महासागरों के बीच ऊंचाई में भिन्नता, तीसरा है आंतरिक भाग में तेज हवाओं की उपस्थिति, चौथा है तटों की तुलना में आंतरिक भाग में भारी बारिश। और आपको ये बताने हैं कि सही उत्तर इसमें से कौन है। आइए अब आज के समाचार पत्र पर आधारित कुछ मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों को देख लेते हैं। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है कि निजीकरण को अक्सर सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में खराब प्रबंधन के लिए एक समाधान माना जाता है, आलोचनात्मक विश्लेषण करें। जैसा कि मैंने आपको एक एडिटोरियल यहाँ पर पढ़ाया है और यहाँ पर मैंने आपको बताया कि किस तरीके से उस एडिटोरियल के लेखक के द्वारा सबसे पहले यही बात बताई गई है कि जो निजीकरण है वो किसी चीज़ का समाधान नहीं हो सकता है। यहाँ पर उस एडिटोरियल के शुरुआत में ही लेखक ने कहा है कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे बड़े-बड़े निजी बैंक हैं जो कि डूब गए, जो कि खत्म हो गए। तो ये कहना कि निजीकरण अगर कर दिया जाए तो बैंक सुधर जाएंगे, ये सरासर गलत है। यहाँ पर जो है अगर आप उत्तर की संरचना को देखना चाहते हैं तो भूमिका में आप ये कह सकते हैं कि किस तरीके से जो है बैंकों का जब राष्ट्रीयकरण किया गया तो इन लोगों ने भारत के सामाजिक और आर्थिक विकास में जो है एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अगर आप उस एडिटोरियल को याद करेंगे तो यहाँ पर यह भी कहा गया है कि किस तरीके से ग्रीन रिवोल्यूशन में, व्हाइट रिवोल्यूशन में जो है इन बैंकों ने एक प्रमुख भूमिका निभाई है, क्योंकि इन बैंकों के द्वारा जो है हरित क्रांति हो या फिर जो दूध का उत्पादन हमारे देश में बढ़ा उसके लिए बहुत ही भारी मात्रा में लोन दिए गए थे जो कि निजी बैंक नहीं कर पाते। यहाँ पर जो है आप मुख्य भाग में जो है निजी बैंकों और कंपनियों में होने वाले नुकसान का भी जिक्र कर सकते हैं और ये भी बता सकते हैं कि निजी बैंकों द्वारा सिर्फ बड़े उद्योगपतियों और शहरों में अपनी शाखाएं खोलने का जिक्र भी आप कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो है कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो है वहां पर एडिटोरियल में लिखी हुई हैं, उसी का आपको जिक्र करते हुए उत्तर की संरचना करनी है। यहाँ पर जो है दूसरे क्वेश्चन को भी देख लेते हैं और दूसरा क्वेश्चन क्या है कि एक क्षेत्रीय सुरक्षा प्रदाता के रूप में भारत का उदय इस बात पर निर्भर करेगा कि भारत किस तरह से फिलीपींस के साथ ब्रह्मोस की बिक्री को संभालता है। इस कथन का विश्लेषण करें। जैसा कि आज के न्यूज में जो है एक एडिटोरियल आया है और उसमें कहा गया है कि भारत अगर सही तरीके से जो है जो डील हुई है इंडिया और फिलीपींस के बीच में ब्रह्मोस को लेकर के, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण डील है, अगर उसे सही तरीके से पूरा कर लेता है तो भारत की जो छवि है वो चाइना के बाद जो है एशिया में जो है बहुत ही बढ़ जाएगी और एक तरीके से आसियान के देश जिनके साथ चाइना का डिस्प्यूट चल रहा है वो भारत की तरफ बहुत ही आशा भरी नजरों से देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है भूमिका में आप इन बातों का जिक्र कर सकते हैं कि किस तरीके से क्षेत्रीय सुरक्षा प्रदाता के रूप में भारत की जरूरत है और दूसरा कि एशिया के अन्य देशों द्वारा भारतीय हथियारों में रुचि का जिक्र कर सकते हैं और यह बता सकते हैं कि भारत अगर इस डील को सही तरीके से पूरा कर लेता है तो भारत यहाँ पर दुनिया में और एशिया में एक शक्ति के रूप में उभर सकता है, ठीक है। तो ये दो आपके मेंस के क्वेश्चन हैं। आशा करता हूं आपको आज का समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। अगर आपको ये अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज जो प्रश्न मैंने आपको दिए हैं उन सभी का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो मिलते हैं अगले समाचार विश्लेषण में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।